हीरे की खान अमीर बनना चाहता था एक दिन अमीर बनने के सपने को साकार करने के लिए उसने अपना खेत बेच दिया और हीरों की खान की खोज में निकल पड़ा अफ्रिका के लगबग सभी जगाओं पर उसने चान मारा उसके बाद भी उसे हीरों का कुछ भी अता पता नहीं चला समय गुजरने के साथ उसका मनुवल धीरे धीरे गिरने लगा उसने अपना अमीर बनने का सपना तूपता दिखाई देने लगा वो इतना हताश हो गया की उसके जीने की तमन्ना ही समाप्त हो गई और एक दिन उसने नदी में कूद कर अपनी जान दे दी इस दौरान दूसरा किसान जिसने पहले किसान से उसका खेत खरीदा था एक दिन उसी खेत के मध बहती छोटी नदी पर गया सासा उसे नदी के पानी में से इंद्र धरूशी प्रकास फूटता दिखाई पड़ा उसने ध्यान से देखा तो पाया कि नदी के किनारे एक पत्थर पर सूरी की किर्णेच पढ़ने से वह चमक रहा था किसान ने जुक कर वह पत्थर उठा लिया और घर ले आया वह एक खुबसूरत पत्थर था उसने सोचा कि यह सजावट के काम आएगा और उसने उसे घर पर ही सजा लिया कई दिनों तक वह पत्थर उसके घर पर सजा रहा एक दिन उसके घर उसका मित्र आया उसने जब वह पत्थर देखा तो वह हैरान रह गया उसने पूछा मित्र तुम इस पत्थर की कीमत जानते हो किसान ने जवाब दिया नहीं मित्र मेरे ख्याल से ये हीरा है शायद अब तक खोजे गए हीरो में से सबसे बड़ा हीरा किसान के मित्र ने बोला किसान के लिए इस बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल था उसने अपने मित्र को बताया कि उसे यह पत्थर अपने खेत की नदी के किनारे मिला है वहाँ ऐसे और भी पत्थर हो सकते हैं दोनों खेत पहुँचे और वहाँ से कुछ पत्थर नमूने के तौर पर चुल लिए फिर उन्हें जांच के लिए भेज दिया जब जांच रिपोर्ट आई तो किसान के मित्र की बात सच निकली वह पत्थर हीरे ही थे उस खेत के हीरों का भंडार था वह उस समय तक खोजी गई सबसे कीमती हीरे की खादान थी उसका खादान का नाम किम बरले डाइमंड माइन्स है दूसरा किसान उस खादान के वज़े से माला माल हो गया पहला किसान अफरिका में दर दर भटका और अंत में जान दे दी जबकि हीरे की खाद उसके अपने खेत में ही उसके कदमों तले थी तो दोस्तों इस से हमें ये सीख मिलती है कि हीरे पहले किसान के कदमों तले ही थे लेकिन वह उन्हें पहचान नहीं पाया और उनकी खोज में भटकता रहा ठीक वैसे ही हम भी सफलता प्राप्ति के लिए अच्छे अवसरों की तलास में भटकते रहते हैं हम उन अवसरों को पहचान ही नहीं पाते या पहचान कर भी महत्व नहीं देते जो हमारे आसपास ही छुपे रहते हैं जीवन में सफल होना है तो आवशक्ता है कि बुद्धिमानी और परक से उन अवसरों को पहचानने की और धायर्य से कारिय करने की सफलता निश्चित करे धन्यवाद